क्या मोदी सरकार सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम सिस्टम पर हावी हो गई है? क्या कॉलेजियम सिस्टम के प्रस्ताव को ठंडे बस्ते में डालना सफल हो गया है? कॉलेजियम सिस्टम पर केंद्र सरकार और सुप्रीम कोर्ट के बीच तनातनी कब से चल रही है, विवाद कब से चल रहा है, ये तो आप जानते ही होंगे दोस्तों। कॉलेजियम पर छिड़े इस विवाद के बीच बड़ी खबर यह आ रही है कि कॉलेजियम के एक प्रस्ताव को केंद्र सरकार ने ठंडे बस्ते में डाला तो कॉलेजियम ने अपना प्रस्ताव ही वापस ले लिया है दोस्तों। सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम का प्रस्ताव क्या था और उसे सरकार ने नजरअंदाज क्यों किया, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने क्या कदम उठाया है, ये आपको इस खबर में हम बताएँगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं The Nation. देश की सबसे बड़ी अदालत माननीय सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम सिस्टम को सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ कई दफा बेहतरीन बता चुके हैं। कभी किसी कॉन्क्लेव में तो कभी किसी कार्यक्रम में अगर कॉलेजियम सिस्टम पर कुछ कहा किसी ने तो सीजेआई साहब ने हर जगह कॉलेजियम पर हाजिर जवाबी दिखाई है। इसीलिए अब जो हुआ है वो हैरान करने वाला है दोस्तों। जनसत्ता ने जो लिखा है वो आपको इस वक्त हम स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। हेडलाइन में ही लिखा है कि मोदी सरकार से हारा सुप्रीम कोर्ट का कॉलेजियम, जस्टिस मुरलीधर को मद्रास हाई कोर्ट भेजने की सिफारिश को लिया वापस। दरअसल हुआ यह है दोस्तों कि सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने जो, जब हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस और जस्टिस का प्रस्ताव केंद्र सरकार के सामने रखा था तो उस समय सुप्रीम कोर्ट की तरफ से अलग-अलग हाई कोर्ट के लिए अलग-अलग नाम सुझाए गए थे। इन नामों में जस्टिस एस मुरलीधर का भी नाम शामिल था। उन्हें मद्रास हाई कोर्ट के लिए चुना जाने वाला था। मद्रास हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के तौर पर उनके लिए प्रस्ताव जो है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से केंद्र सरकार के सामने रखा गया था, सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम ने रखा था। किसके सामने? केंद्र सरकार के सामने। लेकिन आरोप है दोस्तों कि केंद्र सरकार ने कॉलेजियम के उस प्रस्ताव को नजरअंदाज किया, तरजीह नहीं दी, कहीं ना कहीं ठंडे बस्ते में डाल दिया। लिहाजा अब सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने कहा है कि वो अपना प्रस्ताव वापस लेते हैं, क्योंकि जस्टिस मुरलीधर अभी उड़ीसा हाई कोर्ट में बतौर चीफ जस्टिस पद पर विराजमान हैं और रिटायर होने वाले हैं। जस्टिस मुरलीधर अगस्त 2023 में रिटायर हो जाएँगे दोस्तों, यानी उनके रिटायरमेंट में बस कुछ ही महीनों का समय बचा है। ऐसे में सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम चाहकर भी जस्टिस मुरलीधर चीफ जस्टिस के तौर पर जस्टिस मुरलीधर को मद्रास हाई कोर्ट नहीं भेज सकता। एसवी गंगापुर वाला ये जस्टिस हैं, फिलहाल मद्रास हाई कोर्ट के एक्टिंग चीफ जस्टिस के तौर पर विराजमान हैं। उन्हें अब मद्रास हाई कोर्ट का परमानेंट चीफ जस्टिस बनाने की बात हो रही है दोस्तों, विचार किया जा रहा है। कॉलेजियम ने अपना प्रस्ताव वापस लेने को कहा है कि जस्टिस मुरलीधर की रिटायरमेंट में चार महीने से भी कम समय बचा है, लिहाजा उनको लेकर जो सिफारिश मोदी सरकार से हमने की थी उस सिफारिश को वापस लिया जाता है। सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम का ये स्टेटमेंट सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पर भी डाल दिया गया है दोस्तों।
सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम की तरफ से ये सिफारिश सितंबर 2022 को की गई थी, लेकिन अभी आप समय देख सकते हैं केंद्र की मोदी सरकार ने इस प्रस्ताव को किस तरीके से नजरअंदाज किया, किस तरीके से इस पर पर्दा डालने की, मिट्टी डालने की कोशिश की, आप ये समझ पा रहे होंगे। और ऐसा हम नहीं कह रहे हैं, बल्कि जनसत्ता की खबर में जो जो लिखा है दोस्तों उसके आधार पर कहा जा सकता है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट की बाकी की जितनी भी सिफारिश थी, बाकी कई सिफारिश सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने केंद्र सरकार से की थी। केंद्र सरकार के सामने कई चीफ जस्टिस या जस्टिस को लेकर प्रस्ताव रखे गए थे, उन कई सिफारिशों को केंद्र सरकार की तरफ से मंजूरी मिली, लेकिन उड़ीसा हाईकोर्ट के वर्तमान चीफ जस्टिस एस मुरलीधर से जुड़े इस प्रस्ताव को मंजूरी नहीं दी गई। अब ऐसा भी नहीं है दोस्तों कि सरकार के इस रुख पर सुप्रीम कोर्ट ने कड़ा रुख नहीं अपनाया। जनसत्ता ने लिखा है कि सुप्रीम कोर्ट की मोदी सरकार से कई बार तनातनी भी हुई है इस मामले को लेकर। सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को इशारों में चेतावनी भी दे दी थी कि आप अगर कॉलेजियम सिस्टम की सिफारिशों को इस तरीके से इस कदर नजरअंदाज करते हैं, इस तरीके से उसको ठंडे बस्ते में डालने की कोशिश करते हैं, तो फिर कॉलेजियम अपना काम करेगा, फिर मत कहिएगा। तो कानून मंत्रालय ने जस्टिस एस मुरलीधर को मद्रास हाईकोर्ट नहीं भेजा है। अब सवाल सीधा सा है कि आखिर सरकार ने जस्टिस एस मुरलीधर को लेकर प्रस्ताव को मंजूरी क्यों नहीं दी? क्या मोदी सरकार जस्टिस मुरलीधर से नाराज है? ये सवाल है। जनसत्ता ने लिखा है दोस्तों कि दिल्ली दंगों के दौरान मोदी सरकार जस्टिस मुरलीधर से नाराज हुई थी। उस समय जस्टिस मुरलीधर दिल्ली हाईकोर्ट में तैनात थे। एक मामले में उन्होंने सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता को कड़ी फटकार लगाई थी। वो मामला जब सुप्रीम कोर्ट पहुंचा था दोस्तों, तो सिर्फ और सिर्फ सॉलिसिटर जनरल को ही फटकार नहीं लगाई गई थी, बल्कि दिल्ली पुलिस को भी फटकार लगाई गई थी। और दिल्ली पुलिस से पूछा था जस्टिस एस मुरलीधर ने कि केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर, सांसद प्रवेश वर्मा और बीजेपी नेता कपिल मिश्रा के खिलाफ भड़काऊ भाषण देने के लिए आपने केस दर्ज क्यों नहीं किया है? ये बयान जो उनका था, ये जो सवाल उन्होंने पूछा, यही सवाल अभी आप देख सकते हैं कि सिचुएशन में देखा जा रहा है। इसके बाद जस्टिस मुरलीधर को पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट भेज दिया गया और अभी वो उड़ीसा हाईकोर्ट में चीफ जस्टिस हैं। तकरीबन चार महीने से भी कम समय में वो रिटायर हो जाएंगे दोस्तों। तो ऐसा माना जा रहा है कि ये एक वजह हो सकती है जो जिसके कारण मोदी सरकार ने एस मुरलीधर के प्रस्ताव को मंजूरी नहीं दी। हालांकि हम खुद से ये बात नहीं कह रहे हैं दोस्तों, जो भी वजह बताई गई है इस पूरी खबर में कहीं ना कहीं वो इस तरफ इशारा कर रही है। एक कारण ये हो सकता है कि आखिर जस्टिस मुरलीधर की फाइल पर केंद्र सरकार ने हामी का ठप्पा क्यों नहीं लगाया। हालांकि हम इस बात की, जैसा हमने कहा, पुष्टि नहीं करते हैं दोस्तों कि यही कारण होगा, यही हो सकता है, मगर इतना तो कहा जा सकता है कि मोदी सरकार कॉलेजियम के फैसलों को नजरअंदाज करती हुई दिख रही है। देखना यह है कि सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ इस पर आके कुछ बोलते हैं या फिर नहीं बोलते हैं। बहरहाल इस खबर पर आपकी राय क्या है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी ऐसी खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।